उन्होंने कहा है कि अगर कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो हर एक की प्रॉपर्टी का सर्वे किया जाएगा हमारी बेहनों के पास सोना कितना है उसकी जांच की जाएगी उसका हिसाब लगाए जाएगा हमारे आदिवासी परिवारों में चांदी होती है सिल्वर कितना है उसका हिसाब लगाया जाएगा सरकारी मुलाजिमों के पास कितना जगा है क्या है पैसे कहा है नोकरी कहा है उसकी जांच की जाएगी इतना ही नहीं आगे क्या कहा है ये जो गोल्ड है बेहनों का और और जो संपत्ती है ये सब को समान रुप से वित्रित कर दी जाएगी क्या ये आपको मंजूर है क्या आपकी संपत्ती सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या आपकी संपत्ती को आपने मेहनत करके कमाई हुई संपत्ती को सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या उस संपत्ती को मेरी माता और बहनों की जिन्दगी में सोना वो सिरफ शो करने के लिए नहीं होता है उसके स्वाभिमान से जुड़ा हुआ है उसका मंगल सुत्र वो एक सोने का कीमत का मुद्दा नहीं है उसके जीवन के सपनों से जुड़ा हुआ है तुम उसे चिन्दे की बात कर रहे हैं आपने मैंने पेस्टों में गोल ले लेंगे सब को वित्रित कर देंगे और पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ती पर पहला अधिकार मुसलमानों का है इसका मतलब ये संपत्ती करके किसको बातेंगे जिनके ज़्यादा बच्चे हैं उनको बातेंगे गुस्पेठ्चों को बातेंगे क्या आपकी महनत की कमाई का पैसा गुस्पेठ्चों को भी आ जाएगा आपको मंजूर है ये यह कॉंग्रेस का मैनिफेस्ट्ट नो कह रहा है जुक्व माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे उसकी जड़ती करेंगे जान करें लेंगे और फिर उसाफ़ती को बाड़ देंगे और उनको बाटेंगे जिनको मनमोन सिंग जी की सरकार ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है भाईयों बेहनों ये अरबन नक्सल की सोच मेरी माताओं बेहनों ये आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे यहां तक जाएंगे मैं कहने आयो